आपके कहने पर farooq और नजमा को देनी है डोज और Sitara पर करनी है बात।
Hi guys, how are you? Assalamu alaikum. I hope it's happy, healthy video family. Thank you so much who coming new person my home, brother, sister, girl, boy, and everyone. Thank you so much, bottom my heart, my beautiful YouTube family.
Ji guys, तो Sitara ने आज वीडियो डाली और बहुत खुश थी, बहुत हैप्पी थी। आ, और वो गोल्डन शरीफ भी गई, वहाँ पे भी जाके दरबार वगैरह हमें दिखाया, आप लोगों ने भी देखा होगा, सबके लिए उन्हें दुआई भी की। और फिर वो आकर बैठी, जब घर वापस आई तो बैठ कर उन्होंने कहा कि जी tahira बाजी के लिए कुछ लोग तो बहुत अच्छे मैसेज कर रहे हैं और कुछ लोग जो है अच्छे मैसेज नहीं कर रहे। अच्छे मैसेज वो लोग नहीं कर रहे हैं जो जल रहे हैं, कुड़ रहे हैं, जल रहे हैं, और जो अच्छे मैसेज कर रहे हैं जो Sitara के सपोर्टर हैं, जो Sitara के चाहने वाले हैं। यहाँ पर उन्होंने कहा कुछ लोग कह रहे हैं कि वो आपके साथ बैठकर खाना क्यों नहीं खाती हैं, आपके साथ ब्रेकफास्ट क्यों नहीं करती हैं। तो उन्होंने Sitara ने बताया कि वो अर्ली मॉर्निंग सुबह उठ जाती है, सिक्स सेवन वो अपना ब्रेकफास्ट डन कर लेती हैं, डिनर भी जल्दी कर लेती हैं, लेकिन हम लोग जो है वो लेट सोकर उठते हैं, इस वजह से जी हम लोग जो है उनके साथ नाश्ता नहीं कर सकते। फिर उन्होंने ये बताया कि मैं वीडियो बनाने के लिए आई हूँ और वो मुझे अच्छी अच्छी जगहों पर लेकर जा रही है, घुमा रही हैं, फिरा रही हैं और एक एक चीज़ डिटेल के साथ वो हमें शो करा रही हैं। और हमारा उन्होंने बहुत ख्याल रखा, बहुत खिदमत की और हमसे वो बहुत बहुत प्यार करती हैं। एक साल का ही रिश्ता है, एक साल से हमारा ये प्यार, ये मोहब्बत सब कुछ है। ईद पे जो कपड़े भेजे थे वो इन्हीं को भेजे थे, जो मैंने अपनी पहली वीडियो में भी आप लोगों को बताया था कि Sitara ने इन्हीं सिस्टर, tahira sister के लिए ही कपड़े भेजे थे। तो यहाँ पे जी tahira sister को बहुत अप्रिशिएट कर रही थी, बहुत दुआएं दे रही थी, ये भी, इनकी अम्मी भी, बच्चे बहुत खुश है, सब बहुत खुश है। इसके अलावा अगर हम बात कर लेते हैं नजमा और farooq के ऊपर, आप लोगों की रिक्वेस्ट पे आगे चल के करेंगे इनकी छतरों और कुछ बातें क्लियर करेंगे। जहाँ पे नजमा ने आज थंबनेल लगा दिया कि जी अम्मी ने, Sitara ने, सब ने मना कर दिया कि आपने इसके ऊपर बात नहीं करनी। चलो जी बात नहीं करनी बहुत अच्छी बात है, लेकिन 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 जो आपके मियाँ ने कांड किया है उसको तो भाई हमने अच्छे से अभी जवाब अपनी आगे वाली वीडियो में देना है। वो भी मेरी प्यारी प्यारी बहनों ने कहा है कि farooq को जाने नहीं देना, farooq ने जो कांड किया है सलमा सलमा कर कर, सलमा का साथ देकर बहुत गलत किया है और दगाबाजी किसके साथ की है, Sitara के साथ की है। और यहाँ पे शरीफ बच्चा बन के आके कहता है कि दोनों मेरी बहनें हैं। वहाँ पे अगर नैना और इनकी बात करेंगे तो नैना ने जो है दिलबर के बेटे के साथ अच्छा नहीं किया, क्या नहीं किया वो दिलबर ने हमें नहीं बताया, पर उसकी माँ का भी उसके अंदर हाथ है, उसकी माँ ने क्या ऐसा जुल्म किया, कौन सी ऐसी चीज़ की है जो दिलबर आग बगोला हो रहा था और कह रहा था अगर नैना खुद बता दे तो सबसे बेहतर है, वरना जब मैं बताऊंगा तो मसला ख़राब हो जाएगा। अब देखते हैं जी, अब नैना बताती है या दिलबर बताता है। दिलबर ने कहा था कि मैं अपने व्लॉग में बताऊंगा अगर नैना ने नहीं बताया। बड़ी बड़ी शर्म की बात है कि छोटे बच्चे के साथ भी ये माँ और बेटी कोई कांड कर बैठे, क्या कांड किया होगा इन्होंने। खैर चले जी, अब हम लोग जो है इसके ऊपर बात करेंगे farooq के ऊपर, जो बहुत ही हाथ बांध कर बड़ा शरीफ ज़ादा बनकर बड़ा वो कर कर आकर ये खड़ा होकर दीवार के साथ वीडियो बना रहा था, ताने कशे कस रहा था, बातें कर रहा था और पता नहीं क्या क्या कर रहा था। और जहाँ इसकी बीवी बैठ कर कहती हैं मेरे अब्बू जो है बिल्कुल सही है, अपनी बीवी का हाथ पकड़ के घूम रहे हैं फिर रहे। इस चीज़ पे भी उसको जो है जेलसी हो रही कि हाँ हाँ इसका बाप इसकी सौतेली माँ का हाथ पकड़ के क्यों घूम रहा है, क्यों फिर रहा है। जहाँ पे सल्लू भी कह रहा है कि हाँ भाई मेरा बाप जो है अय्याशियाँ कर रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है। और सल्लू की वीडियो के नीचे आके इसी के बाप को गालियाँ दी जा रही, जहाँ पे सल्लू लोगों को बिल्कुल भी मना नहीं करा। स्टार्ट करते हैं जी छतरोल।
आप लोगों की रिक्वेस्ट पे आया जी, जरा farooq की बातों को जरा क्लियर करें और अच्छे से अपने स्टाइल पे इनको जरा थोड़ी सी डोज दे। चलें जी, कोशिश करते हैं, आप लोगों की रिक्वेस्ट पे मैं लाई हूँ डोज, है ना। चलते हैं और शुरू करते हैं, ये क्या कहते हैं।
बहुत सलाम पेश करता हूँ जो मुझे इस हद तक इतना इज्जत दे रहे हैं, मेरी फैमिली के ऊपर बातें कर रहे हैं, मेरे ऊपर भी और मेरी बेटी के ऊपर भी आज आ गए हैं। तो कोई बात नहीं है, बनाओ जितना दिल करता है बनाओ, आपके भी बच्चे हैं, ठीक है, लेकिन मैं इतना घटिया नहीं हूँ कि मैं आपकी फैमिली के ऊपर या किसी की वाइफ का नाम लूँ, किसी की बेटी
अगर ये घटिया नहीं है तो फिर ये यहाँ पर आकर किसको सुना रहे हैं मीठी मीठी बातें? ओ आम जी
का नाम लूँ, मैं इतना बेगैरत इंसान नहीं हूँ, या किसी की बहन का नाम लूँ। आपको जितना अल्लाह ताला ने तरबियत दी है, जितना ज़हानत दी है, जितना बड़ों का अदब तहजीब आपको मिली है,
अदब और तहजीब कह रहे हैं जब इनके सुतेले बाप ने इनकी माँ की टांगे तोड़ी, इनको मारा, आंख फोड़ी, नील डाला, इनकी तहजीब है ना, और इन ये जो, जो कुछ कह रहे हैं ये इन पर भी लागू होता है। तो ये सब चीजें कहाँ चली गई थी तब? अब जी ये शरीफजादे बनकर हाथ बांध कर जो है ना चिल्लो चिल कर रहे हैं, क्योंकि व्यू चाहिए ना। और ये कह रहे हैं कि बच्चियों पे बात करना, ये करना, वो करना। आपकी बहन, आपकी जो, अ, सकी बहन, वो आकर जब बच्चियों पे बात करती है, रेप कराती है, तो उसके बारे में क्या ख्याल है जिसको आप बच्चारी कह रहे हैं? ओ आम जी,
या जो मुझसे बड़े हैं उनको अल्लाह ताला ने इतना ज़हानत दी है कि वो मेरे ऊपर या मेरी फैमिली के ऊपर ऐसी बातें बना रहे हैं।
देखें जी, इनको अपनी फैमिली का पड़ा हुआ है, क्योंकि लोगों ने इसकी बीवी का जो असली चेहरा वो लाकर सामने रख दिया कि देख farooq, ये है तेरी बीवी का चेहरा, तेरी बीवी तो बड़ी चलाकड़ो मीसनी है, तेरी बीवी ने तो तेरी सकी माँ को जो है वो नंगा कर दिया, तेरी बहन को नंगा कर दिया, दूध वाले के साथ मिलकर। बेशक दूध वाले ने भी माफी मांग ली, लेकिन माफी भी क्यों मांगी वो सबको पता। खैर इस किस्से को दूर रखते हैं, लेकिन यहाँ पे जी अभी ये farooq आ चुका है क्लियर करने के लिए, सुनते हैं। और
सलमा ये कर रही है, सलमा वो कर रही है, सलमा ये कर रही है, उसको फिर मजबूर, तंग, खुदकुशी करने पर आप लोगों को मजबूर कर रहे थे। जब वो हरम पाक गई रोने लगी, ठीक है, तो फिर वो मेरा तो खून है।
अरे किसने उसको मजबूर किया खुदकुशी करने के लिए? किसी सपोर्टर ने, सितारा सपोर्टरों ने। क्या आपने किया? क्या आपने किया? क्या आपने किया? नहीं किया ना। तो ये फिर इतना बड़ा झूठ आकर क्यों बोल रहे हैं?
सलमा ही ने तो सारा कांड किया और सलमा ही सब चीजें लेकर आई, सलमा ने ही वीडियो डाली और सलमा ने जो मरे हुए मुर्दे थे दोबारा उनको जिंदा किया। सब तो अपनी व्लॉगिंग कर रहे थे, सब चिल्लो चिल थे। चुल किसको हुई, मर्ची किसको लगी, चिल्ली किसको गई, सलमा को। और ये देखो कितना बड़ा झूठ बोल रहा है, वो भी हाथ बांध कर कि जी सलमा को मजबूर किया किसने खुदकुशी करने के लिए। ओ my God, लगता है कि जी डॉलर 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 बड़े ज्यादा आगे वहां से, जिसकी वजह से ये हाथ बांध कर आगे हैं जी उसको क्लियर क्लियर करने। आगे सुनते हैं।
मैं वारिस हूँ उनका, मेरा हक बनता है उसके बारे में सपोर्ट करना या उसके बारे में बात करना।
वारस वारस, ये कैसा वारस है?
अगर मैं उसका भाई हूँ, बड़ा हूँ।
आय है, ये कैसा वारस है कि जब छोटी बहन, जो इसकी लाडली बहन है, ये खुद कहता है मेरी लाडली बहन है, मेरी बेटी है, मेरी बच्ची है, मेरी जिंदगी है, इस पे मेरी जान निसार ये वो, तो फिर तब क्या था जब जान निसार को डेजी दोस्त धो रहा था, गाली गलोच दे रहा था, अंदर बाहर करवा रहा था और कह रहा था मैं इधर से डंडा घुसेड़ूंगा तो इधर से निकालूंगा, ये करूंगा। बिया बैठ कर तेरी बहन के ऊपर जब गाली गलोच दे रही थी, ऊपर नीचे डंडे दे रही थी, आगे पीछे करवा रही थी, वो क्या था? वो कहाँ था सब कुछ? तब आप क्यों नहीं आए सामने? अब आप क्यों सामने आए? क्योंकि अब आपको कहा गया, पैसे मुंह पे फेंके और कहा निकलो भाई बाहर, गैरत को जगाओ, होश में आओ, बाहर निकलो, हमारे लिए चार बातें तो आकर कुत्ते की तरह भौंको जो ये भौंक रहा है। यहाँ पे ये अपने आप को बहुत शरीफ ज्यादा, बहुत अपने आप को अच्छा, बहुत क्लियर करने के लिए आ गया, पर ये भूल गया इसकी बहन सितारा जिसके घर में पिछले दिनों में ये गया, वहां पे जाके सियासत की, वहां पे दिलबर के खिलाफ करवाया, चाचे अनवर के खिलाफ करवाया, उन उन लोगों के इन सब के खिलाफ करवाया, चाचा गुलाम मोहम्मद को कहकर। तो ये आदमी तब कहाँ सोया हुआ था? अब ये कहता है मैं खानदान का बहुत बड़ा हूं, मैं बात नहीं करूंगा तो कौन करेगा? तो क्या आपके मुंह में उस टाइम पे क्या हो गया था? लगता है छाले निकल आए थे, या मुंह बंद हो गया था, या फिर बीवी ने कुछ ऐसा कुछ मुंह में डाल दिया था कि उस टाइम आपकी गैरत को सुला दिया गया था नींद की गोलियां देकर कि जी सितारा को जो जलील करा करने दो, खैर है चिल्लो चिल करने दो, जब सब मसला ठंडा हो जाएगा एक साल के बाद मैं जो है ना दुम में से क्या कहते हैं अपनी दुम बाएं निकालूंगा, खुद में से देखूंगा इधर लेफ्ट राइट कोई है नहीं है, क्लियर है तो आऊंगा, फिर मैं बोलना शुरू कर दूंगा जो ये आज आदमी खड़ा बोल रहा है।
इंसाफ की बात करें तो फिर कौन करेगा उनके बारे में बात? ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा कि मैं उसको सपोर्ट कर रहा हूँ, मैं सपोर्ट की बात नहीं कर रहा, मैं हक सच की बात
जी ये हक सच की बात कर रहे हैं कि बड़ी बहन का हक बनता है कि छोटी बहन को बेइज्जत करे, जलील करे, रुसवा करे, उस पर कीचड़ उछाले। बड़ी बहन का ये हक बनता है और इसका ये हक बनता है कि ये आकर सितारा सपोर्टरों को मना करे कि उसकी बहन का जो है उसको मत उसके लिए बोले, उस पर जो कीचड़ उछलता है सितारा पे उछलने दे। ये ये आया है अपनी बहन की क्या करने के लिए, हेल्प करने, किसकी हेल्प करने के लिए? सलमा की हेल्प करने के लिए। सितारा की हेल्प नहीं करनी इसने, सलमा की हेल्प करनी है, तभी तो कुत्ते की तरह भौंक रहा है। और जहां पर रुबीना ने भी वीडियो डाल दी, हाय मेरा भाई आया farooq, और उसके ऊपर लोग पड़ गए, सितारा के सपोर्टर पड़ गए। सितारा के सपोर्टरों को नहीं पढ़ना चाहिए था। farooq भाई जो कह रहे हैं वो बिल्कुल सही कह रहे हैं, परफेक्ट कह रहे हैं कि सलमा ने नहीं किया, सलमा ने ये नहीं किया, सलमा ने वो नहीं किया। अब जब रुबीना का बेटा खुद इनके कांड खोल रहा है, सबूत दे रहा है, चाचा अनवर जिसने हर चीज बचपन से लेके बुढ़ापे तक, खैर बुढ़ापा तो नहीं अभी भी वो ठीक है, मतलब यहां तक ला कर वो हर चीज डाल रहे, हर चीज दिखा रहे हैं। तो जहां पर farooq फोन करता है, उनको ब्लैकमेल करता है, खबरदार तुम लोगों ने ये सच बोला, खबरदार तुम लोगों ने ये सच बोला, ये लोग खुद ब्लैकमेल कर रहे हैं, तो ये आदमी किस तरह आकर खड़ा होकर बोल सकता है कि मैं बड़ा हूं, मैं बोलूंगा, मैं नहीं बोलूंगा तो कौन बोलेगा? अगर इस तरह के बड़े हों तो इनको फिर मर जाना चाहिए। जिनकी बहनों की जिंदगियां लूट ली हैं, तबाह बर्बाद कर दी हैं, कीचड़ उछाल दिया एक साल से, फिर ऐसे भाइयों को मर जाना चाहिए, ऐसे बाप को फिर मर जाना चाहिए जो अपनी अपनी जिस जिसको कहता है मेरी बेटी, अपनी बेटी के लिए ना जो आवाज़ उठाए, अपनी बहन के लिए आवाज़ ना उठाए, अपनी माँ के लिए आवाज़ ना उठाए, जिस माँ के ऊपर इतना जुल्म सितम हुआ जब से उसकी शादी हुई है तब से लेकर अब तक भी हो रहा है, तो इसको फिर डूब कर मर जाना चाहिए, इनको फिर आके नहीं बोलना चाहिए।
रहा हूँ कि भाई एक साल हो गया है हमने उससे बात नहीं की। एक साल के बाद दौरान ये सिलसिला, ये जो, अ, झगड़ा शुरू हुआ वो खामोश हो गया था, उसको फिर दोबारा से इन लोगों ने जो भी हैं इन्होंने फूंक
कितना बेवकूफ़ ये आदमी है, कहता है एक साल के बाद लोगों ने इसको, मुझे लगता है ये भी सलमा की वीडियो नहीं देखता, इसने कहा सलमा ने खुद लेकर आई ये दो, ये क्या है वन वीक पहले सलमा खुद लेकर आई, सलमा ने खुद सब कुछ डाला। क्या है ये लोग, किसको बेवकूफ़ बना रहे हैं? इसका मतलब है ये डम लोग हैं, ये बेवकूफ़ हैं, ये पागल हैं, ये उल्लू हैं, ये चरखे हैं, ये हैं क्या? इनका दिमाग काम नहीं करता। लगता है कि खेती बाड़ी कर करके कर करके ना इनकी जो दिमाग है ना, जिसकी बीवी दूसरों को कह रही कि बुग़्ज़ डाल दिया, गोबर डाल दिया, ये डाल दिया, लगता है इनके दिमागों में गोबर पड़ चुका है। और यार ये लोग अंधे हो चुके हैं डॉलर लेकर, और इन लोगों को शर्म नहीं आती है कि सलमा लेकर आई, सलमा ने आकर ये कांड किया, सलमा से मिलने वो चल अजगर, वो कौन है वो इजाज शाह वहां जाके उसकी गोद में बैठ गया, जिसको गाड़ी भी दे रहे हैं वो चला रहे हैं, उसके साथ होटल में गए, खाना खाया, सब कुछ किया। क्या इस गंदे आदमी को नजर नहीं आ रहा कि इसकी बहन में क्या कुछ नहीं किया छोटी बहन सितारा के साथ, और अब ये आकर बैठ कर यहाँ पे चीखना चलाना इस आदमी ने शुरू कर दिया। ऐसे भाइयों पे तो लख लानत पड़ती है, ऐसे भाइयों की शक्लों पे पड़ती है। इसलिए फिर अल्लाह ताला इन लोगों की इनकी औकात में रखते हैं। अब ये कहता है हमारे पास बहुत पैसा है, मैं अपनी बच्चियों को अच्छे स्कूल पढ़ा रहा हूँ, लिखा रहा हूँ, ये कर रहा हूँ, वो कर रहा हूँ। अगर तुम इतने अमीर हो, इतने अच्छे हो, इतने अच्छे तुम्हारे हालात हैं, तो तुम्हारा बेटा जाकर फिर बसें, ट्रैक्टर उनके ऊपर जाके फिर ट्राले क्यों चलाता है? अगर तुम इतने ही अमीर हो, इतने ही झूठे हो, इतने ही फराडे हो, हाँ अब तो अमीर होना है क्योंकि सलमा ने पैसे भेजे, अब तो अमीर होना है। जाहिर बात है, हाथ में पैसा आ गया, अब तो अमीर होना है। तो ये लोग इतने झूठे, इतने झूठे हैं, कहते हैं कि हमें किसी ने मांगना है, ये नहीं करना, तो फिर आए साल सितारा के घर में जाके भीख का कटोरा लेकर पैसे मांगने की क्या जरूरत है, है ना? फोन मांगने की क्या जरूरत है, है ना? उसके घर में घुस के तुम्हारी बीवी को चोरी करने की क्या जरूरत है? ये सब चीजें तो तुम सिखा रहे हो अपनी फिर बीवी को। तुम्हारी बीवी चोरी करती है, तुम्हारी बीवी पैसे उठाती है, तुम्हारी बीवी कुछ भी जेवर उठाती है, तुम उसके ऊपर पर्दा डालते हो। इसका मतलब ये है कि तुम अपनी बीवी के साथ मिले हुए हो। और अब आके जो सलमा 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 कर रहे हो, तो वहां से तुम्हें मिले हैं डॉलर, जिसकी वजह से तुम आकर यहाँ पे कुत्ते की तरह कर रहे हो भौ भौ, जो तुम करते रहोगे जब तक डॉलर खत्म नहीं हो जाते। और यहाँ पे ये कह रहे हैं कि सितारा का वेकेशन है, ये लोग सितारा का वेकेशन खराब करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि ये लोग नहीं चाहते कि सितारा वहां पे खुश रहे, क्योंकि सलमा नहीं चाहती कि सितारा अपना वेकेशन कंप्लीट करे, जिसकी वजह से उसकी माँ को ये farooq फ़ोन करता है, नजमा फ़ोन करती है, उनको भड़का रही है, जिसकी वजह से आप लोगों ने देखा होगा कि सितारा की माँ जब सितारा ने कहा कि चलो अम्मी हमारे साथ बोट में बैठो, तो उन्होंने कहा कि मैं नहीं बैठूंगी, मैं चेयर पे बैठती हूँ। फिर जब सुबह नाश्ता हुआ, सितारा ने जाके माँ से पूछा अम्मी जी आपकी तबीयत कैसी, तो आप लोग देखा होगा उसकी माँ का फेस भी उस टाइम बना हुआ था। तो अगर अब की बार आंटी की वजह से सितारा वापस आ गई और सितारा ने अपना जो वेकेशन कंप्लीट नहीं किया, तो फिर इसका मतलब है कि सितारा की माँ ही नहीं चाहती कि सितारा अपनी ज़िंदगी को एंजॉय करे अपने बच्चों अपने हस्बैंड के साथ। अगर सितारा की माँ ही मुंह बना कर रखेगी, सितारा की माँ ही इस तरह की चीज़ें करेगी इसके अपने farooq के कहने पर और नजमा के कहने पर और अपने सुतेला जो भी इसका है खसम है जो भी है इसका सुतेला ही मैं क्योंकि सक्का खसम तो हो नहीं सकता जो अपनी बीवी को दिन रात मारे धोए और ये करे, उसके कहने पे अगर वो इस तरह की चीज़ें करेगी सितारा की माँ, तो बहुत गलत सितारा के साथ हो रहा है। तो सितारा प्लीज़ खुदारा आप अपना वेकेशन कंप्लीट करो अपने बच्चों के साथ, अपने हस्बैंड के साथ, किसी के पीछे भी लगकर अपना वेकेशन आप ख़राब मत करना। अगर आपकी अम्मी कह रही हैं कि उनको वापस जाना है तो उनको अपनी माँ को वापस बेशक आप भेज दें farooq के साथ, आप अपना वेकेशन कंप्लीट करें। बेशक आप अपनी माँ से बहुत प्यार करते हो, लेकिन जहाँ माँ बाप रोंग होते हैं तो उनको बताना पड़ता है कि आप लोग यहाँ पे रोंग हो, इसमें कोई गलती कोई गुनाह नहीं होता।
तो चले जी, आज की यही अपडेट थी, ब्रेकिंग न्यूज़ था, रिव्यू था जो आपके साथ शेयर किया है कि अभी जो गेम बहुत गर्मा गर्म चल रही है, सितारा का वेकेशन ख़राब करने की साजिश हो रही है, इसलिए उसकी माँ को निशाना बनाया जा रहा है, इसलिए उसकी माँ को भड़काया जा रहा है। फ़ोन के ऊपर इवन के आंटी को फ़ोन करके बंद करके ना परस में रख देना चाहिए जब तक जब तक वेकेशन वन मंथ का कंप्लीट नहीं होता। चले जी, आएंगे next update breaking news and review के साथ। चेक अल्लाह हाफिज़, बाय गाइस।